राधे कृष्ण दोस्तों, मैं पूजा आपकी दोस्त भक्ति में शक्ति चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम बताएंगे कि बाल कृष्ण भगवान को क्या-क्या बचपन में बहुत ही चीज़ पसंद थी, लेकिन पांच चीज़ें बहुत ही प्रिय थी। तो आइए हम जानते हैं। यशोदा जी के लल्ला भगवान श्री कृष्ण अपने भक्तों के हृदय में रहते हैं और भक्त जो कुछ भी उन्हें प्रेम से भेंट करते हैं उसे वो खुशी-खुशी ग्रहण करते हैं। तभी तो किसी भक्त के बनाए हुए चूरमे को खाकर तो किसी भक्तिन की खिचड़ी खाने के लिए वो वेश बदल कर जाते हैं। लेकिन मदन गोपाल को सबसे पांच चीज़ प्रिय हैं, इन्हें खाकर श्री कृष्ण भगवान अति प्रसन्न हो जाते हैं। तो जो भक्त जन्माष्टमी के शुभ अवसर पर अपने कान्हा को ये पांच चीज़ें खिलाएगा, वो कृष्ण भगवान प्रसन्न होकर उसे सभी प्रकार की मनोकामना उसकी पूर्ण कर देंगे। तो आइए हम जानते हैं। पहली वस्तु जो पसंद है श्री भगवान कृष्ण को वो है माखन। ये श्री कृष्ण भगवान की अति प्रिय वस्तु थी। इसे वह जन्म से पहले ही गोकुल की कन्याओं के सपने में आकर कह दिए थे कि मेरे लिए माखन तैयार करके रख लो। श्री कृष्ण की बाल लीलाओं के तो कई प्रसंग हैं, जब श्री कृष्ण गोकुल वासियों के घर जाकर चुरा कर माखन खाया करते थे, बाल सखा के साथ जाकर चुरा चुरा के माखन खाते थे। इसी कारण श्री भगवान कृष्ण का माखन चोर भी कहलाने जाने लगे। तो इसलिए जन्माष्टमी के अवसर पर जो भक्त उन्हें माखन का भोग लगाता है उससे वो अति प्रिय प्रसन्न होते हैं। दूसरी वस्तु है मिश्री, जो भगवान श्री कृष्ण माखन के साथ मिलाकर खाते थे, उन्हें बहुत ही स्वादिष्ट लगता था। इसलिए गिरधर को माखन के संग मिश्री का भोग जरूर अर्पित करिए, इससे वो बेहद प्रसन्न होते हैं। जो भक्त करेगा उसके यहाँ स्वयं कृष्ण भगवान भोग करने आएंगे। तीसरी वस्तु खीर। श्री कृष्ण को चावल के खीर खूब पसंद थी। मैया यशोदा अपने लल्ला की इस पसंद को खूब जानती थी, इसलिए वो अपने गोपाल के लिए विशेष खीर बनाकर रखती। जो भक्त खीर का भोग अर्पित करेगा उससे माँ यशोदा भी बहुत प्रसन्न हो जाएंगी, क्योंकि माँ अपने लाल को भगवान श्री कृष्ण को बहुत ही प्यार करती हैं। तीसरी चीज़ जो श्री कृष्ण भगवान को प्रिय थी वो है साग।
भक्त वात्सल्य श्री भगवान कृष्ण शाक को बड़े ही रुचकर से भोग लगाते हैं, क्योंकि उन्होंने दुर्योधन के छप्पन भोग को त्याग कर विदुर जी के घर जाकर शाक खाया था और शाक का भोग खाकर वो बहुत ही अति प्रिय प्रसन्न हो गए थे, क्योंकि उसमें विदुर जी का भक्ति और प्रेम स्नेह थी। भगवान तो सिर्फ प्यार के भूखे हैं, वो ये नहीं देखते कि छप्पन भोग है कि साग है, जो भी उन्हें सच्चे दिल से भोग लगाता है उसकी वो हर मनोकामना ज़रूर पूरे करते हैं। पांचवी चीज़ है तिल। तिल भगवान श्री कृष्ण को इसलिए प्रिय था क्योंकि भगवान विष्णु से उत्पन्न तिल श्री कृष्ण को अति प्रिय है, इसलिए उनकी पूजा में तिल का प्रयोग होता है। काले तिल से लड्डू बनाकर कृष्ण भगवान को भोग लगाने से वो अत्यंत प्रसन्न होते हैं और जो कोई भी उनको तिल का भोग लगाता है उससे वो बहुत ही प्रसन्न होते हैं और मन चाहा वरदान उसे देते हैं। तो भक्तों, ये थी पांच चीज़ें जो भगवान श्री कृष्ण को बहुत ही प्रिय है। जो भक्त बाल गोपाल के मनपसंद पांच चीज़ों का भोग अर्पित करेगा उससे बाल गोपाल अत्यंत प्रसन्न होंगे और प्रसन्न होकर उसे हर मन चाहे वरदान देंगे, उसके हर प्रकार की मनोकामना को पूर्ण करेंगे। तो बाल गोपाल से जुड़े कथाओं को जानने के लिए, उनके भोग को जानने।